Hello student, welcome to Ashish classes PCM PCB. बच्चों आज के लेक्चर में हम पढ़ेंगे क्लास ट्वेल्थ केमिस्ट्री के प्रीवियस ईयर BOARD EXAM में पूछे गए इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। क्वेश्चन की बात करते हैं तो ये हमारे प्रीवियस ईयर BOARD EXAM में पूछे गए और आने वाले बोर्ड एग्जाम्स के लिए बहुत ही ज़्यादा इंपॉर्टेंट होने वाले क्वेश्चन है। तो चलिए लेक्चर को स्टार्ट करते हैं, देखते हैं इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है क्या हमारे। फर्स्ट क्वेश्चन की बात करते हैं, जो क्वेश्चन है ये हमारा 2020 BOARD EXAM में बच्चों पूछा गया है, ठीक है। तो ये प्रीवियस ईयर PYQ Question है और बहुत इंपॉर्टेंट है। क्वेश्चन क्या है? Write chemical equation, write chemical equation of one example of the formation of ether by dehydration of alcohol. बच्चों यहाँ पर अगर हम बात करते हैं तो इसमें हमें ईथर बनाना है। क्या बनाना है? ईथर, ठीक है। और ईथर कैसे बनाना है तो अल्कोहल का डिहाइड्रेशन करके ईथर कैसे प्रिपेयर करते हैं, बहुत इंपॉर्टेंट रिएक्शन है। <coughs> देखो इसमें क्या करते हैं, सबसे पहले बनाने के लिए जो एथिल अल्कोहल ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं? Ethyl alcohol C two H five O H, क्या ले लेते हैं? अल्कोहल ले लेते हैं। और अल्कोहल की रिएक्शन किसके साथ कराते हैं? सल्फ्यूरिक एसिड, ठीक है, H two S O four के साथ, ठीक। टेम्परेचर कितना होगा बेटा? अगर टेम्परेचर की बात करते हैं तो 373 केल्विन टेम्परेचर होगा, ठीक है। तो when ethyl alcohol reacted with sulphuric acid at the temperature of 373 kelvin, then product क्या बनेगा बेटा? यहां पर बनेगा C two H five H S O four, ठीक है। यानी इसको बोलेंगे ethyl hydrogen sulphate. Ethyl hydrogen sulphate के साथ साथ क्या बनेगा? एच टू ओ बन जाएगा, ठीक है, एच टू ओ। 2020 BOARD EXAM में पूछा गया क्वेश्चन है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है। उसके बाद क्या करेंगे बेटा, जो हमारे हमें मिला क्या, एथिल हाइड्रोजन सल्फेट, यानी जो हमारा एथिल हाइड्रोजन सल्फेट होगा, यानी C two H five H S O four, ठीक। इसकी रिएक्शन हम किसके साथ, यानी ये फिर से एथिल अल्कोहल के साथ रिएक्शन करेगा, C two H five O H होगा, ठीक। तो जब ये रिएक्शन करेगा तो यहां पर प्रोडक्ट देख रहे होगे बनना है क्या, डाई एथिल ईथर, यानी C two H five O C two H five, ठीक है, ये बन गया डाई एथिल ईथर, ठीक है बच्चों, डाई एथिल ईथर। और ये क्या होगा, एच टू एस ओ फोर, ठीक है, एच टू एस ओ फोर जो कि इम्प्योरिटी होगी, इसको बाद में हम सही कर लेंगे। तो ये प्रिपरेशन मेथड था हमारा कि डाई एथिल ईथर कैसे प्रिपेयर करेंगे। बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, प्रीवियस ईयर एग्जाम में पूछा गया है और आने वाले BOARD EXAM के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। यहाँ तक सभी को समझ में आया होगा। चलते हैं अगले क्वेश्चन की ओर।
देखो अगले क्वेश्चन की बात करते हैं तो अगला क्वेश्चन भी हमारा बेटा, अ, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है और इस इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को हम बहुत ही ध्यान से देखेंगे, ठीक। देखो यहाँ पर बात करते हैं, क्वेश्चन दिया गया है, क्या है, यू आर गिवन बेंजीन, ठीक, हमें बेंजीन दी गई है, कंसंट्रेटेड H two S O four, यहाँ पर concentrated H two S O four and N A O H, यहाँ पर क्या होगा, एन ए ओ एच होगा, सोडियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है, एन ए ओ एच होगा, ठीक है, N A O H. Write the equation for the preparation of phenol using these reagent, मतलब इन रिएजेंट का यूज करके हमें क्या करना है कि बनाना क्या है, हमें फिनॉल बनाना है। कैसे बनाएंगे, सबसे पहले देखो अगर हम बेंजीन की बात करते हैं, ठीक है, बेंजीन की, तो आपको पता है ये बेंजीन का स्ट्रक्चर है, है ना। मैं थोड़ा सा कलर चेंज कर लेता हूँ, यहाँ पर रेड कर लेता हूँ, ठीक। ये क्या है, ये बेंजीन का स्ट्रक्चर है बेटा, है ना। अब बेंजीन का हम सल्फोनेशन कराएंगे, ठीक, तो इसकी कंसंट्रेटेड H two S O four के साथ रिएक्शन कराएंगे, क्या होगा यहाँ पर, सल्फोनेशन, क्या होगा बेटा, सल्फोनेशन होगा, ठीक। और इसको हम हीट करेंगे, तो जब हम हीट करेंगे तो यहाँ पर देखो बेटा प्रोडक्ट बनेगा। प्रोडक्ट क्या बनेगा, ये प्रोडक्ट बनेगा, ठीक, ये बनेगा एस ओ थ्री एच, ठीक है, बेंजीन सल्फोनिक एसिड बन गया, ठीक, बेंजीन सल्फोनिक एसिड बन गया। और जब benzene sulphonic acid N A O H के साथ रिएक्शन करेगा तो बनेगा, अ, sodium benzo, sodium benzene sulphonate, ठीक है, सोडियम बेंजीन सल्फोनेट ये हो जाएगा कुछ इस तरीके से। और ऊपर क्या लगेगा, S O three N N positive, ठीक है, यहाँ पर माइनस का चार्ज होगा। तो ये बना benzene, अ, sodium benzene sulphonate, benzene sulphonate बन गया। फिर क्या करेगा, जो ये बेंजीन सल्फोनेट बनेगा ये फ्यूजन करेगा किसके साथ, एन ए ओ एच के साथ। N A O H sodium hydroxide के साथ में ये क्या करेगा, फ्यूजन करेगा, फ्यूजन करेगा और फ्यूजन करेगा, टेम्परेचर होगा 573 केल्विन, ठीक, इतने केल्विन टेम्परेचर पर, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, ये बनेगा हमें सोडियम फिनॉक्साइड, ये बन जाएगा सोडियम फिनॉक्साइड, ठीक है, ऊपर लगा लेंगे O N A, sodium phenoxide बन गया। और सोडियम फिनॉक्साइड की जब रिएक्शन कराएंगे हम H C L, dilute H C L के साथ, कैसा, डाइल्यूट, डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड, तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा बेटा, यहाँ पर हमें मिल जाएगा ओ एच यानी फिनॉल मिल जाएगा और प्लस एन ए सी एल अलग हो जाएगा, ठीक है। तो ये हमें मिल गया फिनॉल। इस तरीके से हम फिनॉल बना सकते हैं, ठीक है। हम यहाँ पर देखते हैं तो देखो ये हमें बेंजीन दी गई है, है ना। बेंजीन की reaction concentrated H two S O four के साथ कराएंगे, जब इसको हीट करेंगे तो यहाँ पर सल्फोनेशन होगा, सल्फोनेशन होगा तो यहाँ पर बेंजीन सल्फोनिक एसिड बनेगा और फिर बेंजीन सल्फोनिक एसिड की रिएक्शन NaOH के साथ कराएंगे। जब NaOH के साथ कराएंगे तो बेटा यहाँ पर देखो प्रोडक्ट बनना है सोडियम बेंजीन सल्फोनेट। क्या बना? सोडियम बेंजीन सल्फोनेट बन गया। और इस सोडियम बेंजीन सल्फोनेट का NaOH के साथ फ्यूजन कराएंगे 573 केल्विन टेम्परेचर पर, तो यहाँ पर बनेगा सोडियम फिनॉक्साइड, सोडियम फिनॉक्साइड बनेगा और NaHSO3 बनेगा। फिर सोडियम फिनॉक्साइड की रिएक्शन डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ कराएंगे, तो जब डाइल्यूट हाइड्रोक्लोरिक एसिड के साथ कराएंगे तो यहाँ पर हमें क्या मिल जाएगा बेटा, यहाँ पर हमें फिनॉल मिल जाएगा। क्या मिल जाएगा? फिनॉल मिल जाएगा। तो इंपॉर्टेंट, अ, क्वेश्चन है, ये भी हमारा 2020 BOARD EXAM में पूछा गया है, 18 में पूछा गया है, 16 में पूछा गया है, मतलब प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है, बाकी बहुत इंपॉर्टेंट है, तो इस क्वेश्चन को नोट कर लीजिएगा। फिर हम इसके आगे का क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, ठीक है। <clears throat> आगे के क्वेश्चन की ओर चलते हैं। अगला क्वेश्चन, अगला क्वेश्चन और बहुत ही महत्वपूर्ण क्वेश्चन, बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। मैं यहाँ पर आपको सारी चीज़ें क्लिक के बताऊंगा, है ना। हो सकता है यहाँ रिएक्शन थोड़ी सी आपको कम दिखाई दे रही हो, ठीक है। देखो बेटा यहाँ पर पूछा गया है, क्वेश्चन नंबर थर्ड है, describe two general method for the preparation of monohydric alcohol, also write the chemical equation for the reaction and ethyl alcohol with bleaching powder. चलो सबसे पहले हम बात करते हैं general preparation method of monohydric alcohol, ठीक है। तो general preparation method of monohydric, यहाँ पर, अ, प्राइमरी अल्कोहल की बात करते हैं बेटा। तो प्रिपरेशन मेथड क्या होगा इसमें बात करते हैं, by the hydrolysis of alkyl halide with aqueous caustic alkali moist silver oxide. कैसे बनाएंगे? सबसे पहले अगर हम बात करते हैं यहाँ पर, ठीक है, देखो सबसे पहले हम बात करते हैं यहाँ पर, <clears throat> अगर देखो कैसे बने, अगर हम बेटा एल्किल हैलाइड, ये क्या है, R X alkyl halide, alkyl halide की रिएक्शन अगर हम पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराते हैं, ठीक है, के ओ एच के साथ कराते हैं, ठीक है, जो कि एक्वस फॉर्म में होगा, ठीक है। तो एल्किल हैलाइड जब, अ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ रिएक्शन करेगा तो मोनोहाइड्रिक अल्कोहल बनेगा, आर ओ एच बनेगा प्लस पोटेशियम हैलाइड बन जाएगा, ठीक है। ये प्राइमरी अल्कोहल मान लो या इसको मोनोहाइड्रिक अल्कोहल, इस तरीके से बनता है, ठीक। अब इसके एग्जाम्पल की बात करते हैं तो एग्जाम्पल में जैसे देखो एथिल ब्रोमाइड हम ले लेते हैं, यहाँ पर समझो, यहाँ पर दिख रहा होगा आपको C two H five O H. अगर हम एथिल ब्रोमाइड की रिएक्शन पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के साथ कराते हैं, ठीक, तो यहाँ पर क्या बन जाएगा, C two H five O H, जिसको हम लोग क्या बोलते हैं, ethyl alcohol plus potassium bromide बन जाएगा। यही चीज़ यहाँ पर दी गई है कि when alkyl halide, देखो आर एक्स एल्किल हैलाइड और किसके साथ, के ओ एच के साथ रिएक्शन करता है, ठीक है, तो यहाँ पर R O H plus K X बनता है, ठीक। वहीं पर एथिल ब्रोमाइड यानी C two H five B R किसके साथ, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड के ओ एच के साथ रिएक्शन करता है, तो यहाँ पर एथिल एल्कोहल और पोटेशियम ब्रोमाइड इस तरीके से बन जाता है, ठीक। दूसरा मेथड आता है by the reduction of aldehyde and ketones using the sodium amalgam and water और L I A L H four, ठीक। अगर हम एल्डिहाइड की बात करते हैं बेटा, तो देखो एल्डिहाइड का फॉर्मूला आर सी एच ओ, अब आपको साफ साफ दिख रहा होगा ये एल्डिहाइड हमारे पास, और इसका हम क्या करना है, रिडक्शन करा रहे हैं, तो यहाँ पर टू एच है, रिडक्शन हो गया। अमलगम होगा, सोडियम मरकरी अमलगम की प्रेजेंस में, तो यहाँ पर क्या बना, एल्किल एल्कोहल बन गया, ठीक। जैसे C H three C H O, C H three C H O, ये क्या है, एसीटैल्डिहाइड। और अगर हम इस एसीटैल्डिहाइड का बेटा क्या कराते हैं, रिडक्शन कराते हैं, एसीटैल्डिहाइड एन ए एच जी जो कि एक अमलगम है, सोडियम का अमलगम है, उसकी प्रेजेंस में, तो यहाँ पर क्या बनता है बेटा, हमारा बनता है C two H five O H ethyl alcohol बन जाता है। ये भी प्रिपरेशन मेथड है। कीटोन की बात करते हैं, ठीक है, किसकी बात करते हैं बेटा, कीटोन की बात करते हैं। तो अगर कीटोन है R C O R dash, ये कीटोन है, और इस कीटोन का अगर हम का, क्या कराते हैं, रिडक्शन कराते हैं, ठीक है, सोडियम अमलगम की प्रेजेंस में, L I A L H four की प्रेजेंस में, तो सेकेंडरी अल्कोहल बनेगा। सेकेंडरी अल्कोहल मतलब R C H O H R dash, these are the secondary alcohol, ठीक है, these are the secondary alcohol. जैसे एसीटोन की बात करें हम यहाँ पर बेटा, इसको हटा देते हैं यहाँ पर, एसीटोन की बेटा बात करते हैं यहाँ पर, तो एसीटोन का फॉर्मूला होता है C H three C O C H three, these are the acetone. और इसका अगर हम रिडक्शन कराते हैं टू एच, क्या कराएं बेटा, इसका हम रिडक्शन कराएं किसकी, sodium amalgam N A H G, ठीक है। तो यहाँ पर क्या बनता है, isopropyl alcohol C H three C H O H C H three, ठीक है, यानी सेकेंडरी अल्कोहल या फिर सोडियम अमलगम। समझ में आया होगा, नोट करो, फिर आगे इसकी प्रॉपर्टीज के बारे में हम लोग डिस्कस करते हैं, ठीक है, समझ में आ रहा होगा। आगे देखो, देखो हम बात करेंगे केमिकल प्रॉपर्टीज की, ठीक है। तो केमिकल प्रॉपर्टीज में जो पहली प्रॉपर्टी आएगी बेटा वो हो जाएगा क्या, reaction, reaction of ethyl alcohol bleaching powder, it takes place in the following step. मतलब जब एथिल अल्कोहल ब्लीचिंग पाउडर के साथ रिएक्शन करेगा तो देखो ब्लीचिंग पाउडर के लिए क्या होगा, कई सारे स्टेप होंगे। मैं यहाँ पर C A O C L two है, ठीक है, अब आपको दिख रहा होगा, है ना, और इधर है C H three C H two O H, ठीक। मैं यहाँ पर देखो, देखो ब्लीचिंग पाउडर क्या है, C A O C L two है ना, और इसकी सबसे पहले हम एच टू ओ के साथ रिएक्शन कराएंगे। तो जब रिएक्शन कराएंगे तो यहाँ पर बनेगा सी ए ओ एच का होल ट्वाइस, ठीक है, और प्लस क्लोरीन गैस यहाँ से रिलीज होगी, ठीक। अब ये जो क्लोरीन बनी बेटा, इस क्लोरीन की रिएक्शन हम एथिल अल्कोहल, दो स्टेप में रिएक्शन हो रही, C H three C H two O H, ethyl alcohol हो गया, और इस एथिल अल्कोहल की रिएक्शन हम क्लोरीन के साथ कराएंगे। तो बेटा जब एथिल अल्कोहल क्लोरीन के साथ रिएक्शन करेगा तो बनेगा C H three C H O, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, ये है हमारा एसिटल्डिहाइड प्लस एच सी एल, ठीक। इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, इसको इंपॉर्टेंट रिएक्शन में रखिएगा, ठीक है। समझ में आया होगा, नोट कर लीजिएगा, फिर आगे चलते हैं बेटा। समझ में आया होगा, नोट कर लीजिएगा। देखो प्रीवियस ईयर BOARD EXAM में पूछी गई क्वेश्चन, अ, रिएक्शन है, तो इंपॉर्टेंट रिएक्शन है, है ना, और ये क्वेश्चन बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है, ठीक है, प्रॉपर्टी भी इंपॉर्टेंट है। अब आगे चलते हैं, आगे देखो, देखो आगे बात करते हैं। यहाँ पर देखो अगले स्टेप की बात करते हैं बेटा। यहाँ पर जैसे दिया गया है कि एसिटल्डिहाइड की क्लोरीन के साथ रिएक्शन कराई गई, ठीक। तो एसिटल्डिहाइड मतलब देखो मैं कलर चेंज कर लेता हूँ, देखो देखो बेटा एसिटल्डिहाइड, तो यहाँ पर क्या है, ये C H three C H O, ये एसिटल्डिहाइड है और इसकी रिएक्शन क्लोरीन के साथ हो रही। तो जब एसिटल्डिहाइड क्लोरीन के तीन मॉलिक्यूल के साथ रिएक्शन करेगा तो यहाँ पर क्या बनना, क्लोरल बनना, हाइड्रोक्लोरिक। क्लोरल का फॉर्मूला मैं इधर लिख रहा हूँ, C C L three C H O, this is the chloral, ठीक है, समझ में आया। अब उसके बाद देखो यहाँ पर कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्या करेगा, ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड है और ये कैल्शियम हाइड्रोक्साइड क्लोरल के दो मॉलिक्यूल के साथ, क्लोरल के साथ रिएक्शन करेगा। तो यहाँ पर क्या बनेगा, यहाँ पर C H C L three chloroform बना और क्या बना, यहाँ पर ये प्रोडक्ट बन गया, ठीक। दूसरी प्रॉपर्टी आ जाती है कि reaction of ethyl alcohol with concentrated H two S O four at different temperature. Ethyl alcohol react with concentrated H two S O four different temperature. अगर एथिल अल्कोहल की बात करते हैं, ठीक, अगर हम एथिल अल्कोहल की बात करते हैं, चलो आगे देखते हैं, ठीक, आगे देखो यहाँ पर बात करते हैं। अगर बेटा देखो two C H two C two H five O H क्या है, एथिल अल्कोहल है, और इसकी रिएक्शन अगर H two S O four के साथ बेटा कराई गई, ठीक है, और कब low temperature at low pressure distillation किया गया, लो प्रेशर पर क्या बनेगा, तो यहाँ पर प्रोडक्ट बनेगा सी टू एच फाइव का होल ट्वाइस बेटा, है ना, सी टू एच फाइव का होल ट्वाइस और एस ओ फोर, ठीक, प्लस एच टू ओ बन जाएगा, ठीक है, इसको बोलते हैं डाई एथिल सल्फेट, ठीक। वहीं पर फिर सेकंड नंबर पे आती है हमारी रिएक्शन कि अगर C two H five O H यानी एथिल अल्कोहल की रिएक्शन हम H two S O four के साथ कराते हैं और टेम्परेचर 100 से 110 डिग्री सेल्सियस होता है, तो यहाँ पर प्रोडक्ट बनेगा एथिल हाइड्रोजन सल्फेट। क्या बनेगा, एथिल हाइड्रोजन सल्फेट और एच टू। यहाँ पर यह बताया गया कि डिफरेंट डिफरेंट टेम्परेचर पर अगर रिएक्शन कराएँगे तो क्या बनेगा। वहीं पर ए, अ, एथिल हाइड्रोजन सल्फेट की रिएक्शन अगर हम एथेनॉल के साथ कराते हैं, एथिल हाइड्रोजन जो सल्फेट बना था उसकी रिएक्शन अगर एथेनॉल के साथ और 140 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर कराएँगे तो ये किसमें कन्वर्ट हो जाएगी बेटा, ये कन्वर्ट हो जाएगी डाई एथिल ईथर और H two S O four में, ठीक। वहीं पर अगर हम C two H five H S O four की रिएक्शन 160 से 170, 160 टू 170 डिग्री सेल्सियस टेम्परेचर पर कंसंट्रेटेड H two S O four यानी excess of H two S O four के प्रेजेंस में कराते हैं तो यहाँ पर हमें मिलेगा सी टू एच फोर, जिसे हम लोग क्या बोलते हैं, एथिलीन बन जाएगा, ठीक। वहीं पर reaction with P C L five, अगर एथिल एल्कोहल बेटा सी टू एच फाइव, मैं लिख देता हूँ साफ साफ दिखेगा, एच फाइव ओ एच, ये किसके साथ रिएक्शन करे, अगर ये P C L five phosphorus pentachloride के साथ करता है तो यहाँ पर बनता है C two H five C L, ethyl chloride बनेगा P O C L three plus S C L बनेगा। Ethane form, ethane from ethanol, देखो <clears throat> सी टू एच फाइव दिया गया है यानी C two H five O H, ठीक है, और इसकी रिएक्शन अगर हम concentrated H two S O four के साथ कराते हैं वन सिक्सटी, एक सौ साठ डिग्री से 170 डिग्री सेल्सियस पर, ठीक है, तो तो यहाँ पर एथिलीन बनता है, क्या बनता है? Ethylene, C two H four, ये एथिलीन बनेगा। और एथिलीन की रिएक्शन अगर हम एन ए एच के साथ कराते हैं, यानी इसका रिडक्शन कराते हैं, कराते हैं तो यहाँ पर बनेगा सी टू एच सिक्स, यानी एथीन बन जाएगा। ठीक है, तो सभी रिएक्शन बहुत इंपॉर्टेंट थी, ये प्रीवियस ईयर BOARD EXAM में पूछी गई रिएक्शन थी, क्वेश्चन थे। आज की क्लास में इतनी रखते बच्चों, thank you for this class.